गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में रामानुज का परिचय के बारे में अध्ययन करेंगे। तो रामानुज कौन थे, रामानुज ने किस दर्शन का प्रतिपादन किया, इन सभी चीज़ों के बारे में कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं। तो इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए हमने ये वीडियो बनाया है, तो आप अच्छे से इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। तो चलिए पढ़ते हैं रामानुज का परिचय। और एक बात और, यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें तथा वीडियोज़ को लाइक और शेयर करें ताकि आपके फ्रेंड्स तक भी इंफॉर्मेशन पहुंच सके और एग्जाम में सहयोग मिल सके। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं रामानुज। भारतीय दार्शनिकों में शंकर के बाद रामानुज का नाम अत्यंत महत्वपूर्ण है, जिन्होंने अपने विचारों के माध्यम से अद्वैतवाद का व्यक्तिक भक्तिवाद के साथ सुंदर समन्वय करने का प्रयास किया है। उनका जन्म 1017 में दक्षिण तमिलनाडु राज्य में पे, पेरम्बदूर में हुआ था तथा वे 120 वर्षों अर्थात ग्यारह सौ सैंतीस ईस्वी तक जीवित रहे। ये यमुनाचार्य के शिष्य थे। रामानुज उपनिषदों में अंतर्निहित दार्शनिक विचारों की व्याख्या अपने ढंग से करते हैं तथा बताते हैं कि यद्यपि ईश्वर ही एकमात्र पारमार्थिक सत्ता है, तथापि वह अचेतन प्रकृति तथा चेतन आत्मा से विशिष्ट अथवा समन्वित है। इस कारण उनका मत विशिष्टाद्वैत कहा जाता है। ठीक है, तो विशिष्टाद्वैतवाद के बारे में भी हमने आपको पहले एक वीडियो में पढ़ाया था। रामानुज सगुण ईश्वर के उपासक तथा प्रसिद्ध आचार्य थे। उन्होंने अपने विचारों के माध्यम से प्राचीन भागवत अर्थात वैष्णव धर्म की परंपरा को आगे बढ़ाते हुए उसे दार्शनिक आधार प्रदान किया है। उनके पूर्व अनेक ग्रंथों जैसे श्वेताश्वतर उपनिषद, महाभारत, विष्णु पुराण आदि में हमें सगुण ब्रह्म की उपासना से संबंधित उल्लेख मिलते हैं। रामानुज का दर्शन इसी विचारधारा का प्रतिनिधित्व करता है। उनके विचार हमें श्रीभाष्य तथा वेदार्थ संग्रह में प्राप्त होते हैं। गीता पर भी उन्होंने भाष्य लिखा है। रामानुज बारहवीं शताब्दी के महान संत थे। भक्ति आंदोलन के प्रारंभिक प्रतिपादक महान वैष्णव गुरु रामानुज थे। रामानुज ने मनुष्य की समानता पर बल दिया और जाति व्यवस्था की भर्त्सना की। रामानुज के क्रियाकलाप का मुख्य केंद्र कांची और श्रीरंगपट्टनम था।
किंतु इनके उपदेशों के प्रति चोल प्रशासन के विरोध के कारण यह स्थान छोड़ना पड़ा। रामानुज ने विशिष्टाद्वैत दर्शन का प्रतिपादन किया। भक्ति आंदोलन के दूसरे नायक रामानुज के समकालीन निम्बार्क थे। वे द्वैताद्वैत दर्शन में विश्वास करते थे तथा ईश्वर के प्रति समर्पण पर बल देते थे। रामानुजाचार्य ने वेदांत के अलावा सातवीं दसवीं शताब्दी के रहस्यवादी एवं भक्ति मार्गी आलवार संतों के भक्ति दर्शन तथा दक्षिण के पंचरात्र परंपरा को अपने विचारों का आधार बनाया। अब देखिएगा विशिष्टाद्वैत दर्शन। रामानुजाचार्य के दर्शन में परम सत्ता के संबंध में तीन स्तर माने गए हैं, ब्रह्म, चित्त और अचित। वस्तुतः ये ब्रह्म, चित्त, अचित ईश्वर से पृथक नहीं है, बल्कि ये विशिष्ट रूप से ब्रह्म के ही दो स्वरूप हैं एवं ब्रह्म या ईश्वर पर ही आधारित हैं। यही राम रामानुजाचार्य का विशिष्टाद्वैत का सिद्धांत है। जैसे शरीर एवं आत्मा पृथक नहीं है तथा आत्मा के उद्देश्य की पूर्ति के लिए शरीर कार्य करता है, उसी प्रकार ब्रह्म या ईश्वर से पृथक चित्त एवं अचित तत्व का कोई अस्तित्व नहीं है। वे ब्रह्म या ईश्वर का शरीर है तथा ब्रह्म या ईश्वर उनकी आत्मा सदृश है। ठीक है, तो देखिएगा इस वीडियो में हमने रामानुज के बारे में जानकारी प्राप्त की। इसी प्रकार से आपको और भी महत्वपूर्ण जानकारी हमारे YouTube channel IndiaOldDays पे मिलेगी। अतः बने रहे YouTube channel India old age पे।